हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आज के वीडियो में बिहार SSC CGL Rukmini प्रकाशन का तीसरा सेट शुरू करेंगे। पहला और दूसरा सेट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। तो चलिए तीसरा सेट को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, आईसीसी महिला विश्व कप 2022 की मेज़बानी किस देश ने की है? New Zealand. Option B right answer हो जाएगा न्यूजीलैंड। दोस्तों आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का, फिर आप वीडियो के लास्ट में कमेंट कीजिएगा 150 में से आपका स्कोर कितना रहा। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई। गैट की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हुई थी। गैट का स्थान डब्ल्यू एच ओ ने लिया है। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। डब्ल्यू एच ओ व्यापारिक कार्यों की सर्वोच्च अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। डब्ल्यू एच ओ में एक सौ चौंसठ सदस्य देशों में शामिल है। डब्ल्यू एच ओ का एक सौ चौंसठवां देश अफगानिस्तान है। रिक्टर पैमाने से मापा जाता है भूकंप की तीव्रता। रिक्टर पैमाने से भूकंप की तीव्रता मापा जाता है। भूकंप पृथ्वी के आंतरिक हलचल के कारण उत्पन्न होता है। सिस्मोलॉजी में भूकंप का अध्ययन किया जाता है। भूकंपीय तरंगों को सिस्मोग्राफ नामक यंत्र द्वारा रेखांकित किया जाता है। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को। विश्व एड्स दिवस प्रति वर्ष एक दिसंबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 18 मई को विश्व टीकाकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। तीन दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से जानी जाती है Sarojini Naidu. Nightingale of India Sarojini Naidu को कहा जाता है। सरोजनी नायडू प्रथम भारतीय महिला थी जो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी। विश्व किस खेल से संबंधित है? विश्व शतरंज से संबंधित है। ऑप्शन सी हो जाएगा शतरंज। शतरंज की शुरुआत भारत में हुआ। चेस बोर्ड में चौंसठ वर्ग होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की अर्थव्यवस्था को सबसे अच्छे ढंग से किन शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है? मिश्रित अर्थव्यवस्था में। भारतीय अर्थव्यवस्था को मिश्रित अर्थव्यवस्था की संज्ञा दी जाती है। मिश्रित अर्थव्यवस्था का तात्पर्य सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्रों का सह अस्तित्व होता है, अर्थात सरकारी एवं निजी क्षेत्र की साझा भागीदारी होती है। मिश्रित कृषि का अर्थ कृषि के साथ पशुपालन करना होता है। देश का पहला गैंडा संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ खोला गया है? पटना में।
भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। भारत में सर्वप्रथम डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भारत रत्न दिया गया। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के साथ उन्नीस सौ चौवन में सी राजगोपालाचारी एवं डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन को भी भारत रत्न प्रदान किया गया था। डॉक्टर एस राधाकृष्णन के जन्मदिन पर शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को। डॉक्टर राधाकृष्णन राज्यसभा के प्रथम सभापति थे। रविंद्रनाथ टैगोर प्रथम भारतीय हैं जिन्हें 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला। भारत में मुद्रास्फीति को मापा जाता है थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा। माप तौल की व्यवस्था किसके शासनकाल में लागू हुई? अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। माप तौल की व्यवस्था अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में लागू किया। अलाउद्दीन खिलजी को अर्थशास्त्रीय सुल्तान कहा जाता है। अलाउद्दीन खिलजी मध्यकाल का एकमात्र सुल्तान था जिन्होंने बाजार नियंत्रण व्यवस्था को लागू किया। बाजार नियंत्रण व्यवस्था की सर्वोच्च संस्था दीवान ए रिसायत थी, दीवान ए रियासत थी। दीवान ए रियासत के प्रधान याकूब को बनाया गया था। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है। ऑप्शन सी हो जाएगा बृहस्पति। सबसे छोटा ग्रह बुध है। बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है। मंगल को लाल ग्रह भी कहा जाता है तथा इसके दो उपग्रह फोबोस व डिमोस है। भारतीय अर्थव्यवस्था है विकासोन्मुख, ऑप्शन डी होगा। भारतीय अर्थव्यवस्था विकासोन्मुख है। भारतीय अर्थव्यवस्था विकासशील अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आता है। एशिया का प्रथम विकसित राष्ट्र जापान है। अल्प विकसित देशों में जीडीपी में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होता है। विकसित देशों में जीडीपी में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान न्यूनतम होता है। किस व्यक्ति ने प्रथम बार कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला? गुलजारी लाल नंदा। गुलजारी लाल नंदा पंडित जवाहरलाल नेहरू के मृत्यु के बाद कार्यकारी प्रधानमंत्री का पदभार संभाला था। लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु 11 जनवरी 1966 ईस्वी के बाद पुनः गुलजारी लाल नंदा कार्यकारी प्रधानमंत्री का पद धारण किए थे। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध है संविधान संशोधन प्रक्रिया से। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन प्रक्रिया से है। संविधान संशोधन तीन प्रकार से होती है। पहला जो है साधारण बहुमत से, दूसरा दो तिहाई बहुमत से तथा तीसरा जो है टू बाई थर्ड बहुमत के साथ आधे राज्यों के विधानमंडल के अनुमोदन से। वित्त आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत किया जाता है, जो केंद्र व राज्यों के बीच करों के बंटवारे का सुझाव देता है।
राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति दोनों पदों की रिक्तता की स्थिति में कौन राष्ट्रपति का पद संभालता है? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। भारत के इतिहास में केवल एक बार उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एम हिदायतुल्ला जो कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। उच्चतम यदि उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश भी उपस्थित न हो तो उच्चतम न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश राष्ट्रपति होंगे। भारत का राष्ट्रध्वज कब स्वीकार किया गया? 22 जुलाई 1947 को। भारत का राष्ट्रध्वज 22 जुलाई 1947 को स्वीकार किया गया। मैडम कामा ने अगस्त 1907 में विदेश में प्रथम तिरंगा ध्वज स्टुटगार्ट में फहराई थी। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संविधान सभा ने राष्ट्रीय झंडा को स्वीकार किया। जे बी कृपलानी झंडा समिति के अध्यक्ष थे। जे बी कृपलानी स्वतंत्रता के समय कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष थे। सत्यमेव जयते किस रूप में प्रचलित है? सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय वाक्य या भारत का राष्ट्रीय शब्द है जो राष्ट्रीय चिन्ह अशोक चक्र पर अंकित है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह अशोक चक्र सारनाथ से लिया गया है। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है और भारत का राष्ट्रीय गान जनगण मन है। भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। भारत में टेलीविज़न का प्रसारण की शुरुआत दिल्ली से 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को हुई थी। भारत में रंगीन टेलीविज़न की शुरुआत 25 अप्रैल उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में हुई। बिहार में प्रथम रेडियो स्टेशन मुजफ्फरपुर में 1978 ईस्वी में स्थापित किया गया। भारत की प्रमुख आर्थिक समस्याएं हैं गरीबी एवं बेकारी। भारत की मुख्य आर्थिक समस्या गरीबी और बेकारी है। भारत में 2011 के जनगणना के अनुसार 21.9% आबादी आबादी जो है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है। भारत में प्रति व्यक्ति आय सबसे कम बिहार राज्य का है। भारत में सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय जो है गोवा राज्य का है। इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक है अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन सी होगा। इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक अबुल कलाम आज़ाद हैं। अल हिलाल अबुल कलाम आज़ाद द्वारा निकाला गया समाचार पत्र था। एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगटी सिक्यांग, ऑप्शन सी होगा। यांगटी सिक्यांग नदी तिब्बत का पठार से निकलकर चीन सागर में गिरती है। यांगटी सिक्यांग चीन की सबसे बड़ी नदी भी है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है। अमेजन नदी का प्रवाह क्षेत्र सबसे अधिक है।
निम्न में कौन ठंडी जलधारा है? लेब्राडोर, ऑप्शन सी हो जाएगा लेब्राडोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला राजदूत कौन थी? श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित। श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित भारत के प्रथम महिला राजदूत थी। श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित यूएन के अध्यक्ष बनने वाली विश्व की प्रथम महिला है। श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी। भारतीय संघ के दक्षिणतम बिंदु तथा भारतीय मुख्य भूमि के दक्षिण दक्षिणी छोर में कितने अक्षांश का अंतर है? दो डिग्री अक्षांश का। लक्षद्वीप समूह में कौन सा द्वीप शामिल नहीं है? मरकत द्वीप, ऑप्शन ए होगा। लक्षद्वीप समूह में मरकत द्वीप नहीं है। लक्का, मिनिकॉय और अमीनी द्वीप है। मरकत द्वीप अंडमान द्वीप समूह के उत्तर में स्थित कोको द्वीप है, जिसे मरकत द्वीप भी कहा जाता है। लक्षद्वीप अरब सागर में अवस्थित है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया? बेलगांव अधिवेशन 1924 में। कांग्रेस के बेलगांव 1924 अधिवेशन में सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा हिंदी प्रस्तुत किया गया। गांधी जी एकमात्र अधिवेशन बेलगांव में कांग्रेस की अध्यक्षता किया। चंद्रगुप्त मौर्य व सेल्यूकस निकेटर के बीच युद्ध कब लड़ा गया? 305 ईसा पूर्व में। चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस में 305 ईसा पूर्व में युद्ध हुआ था। सिकंदर की मृत्यु के बाद सेल्यूकस निकेटर ने राज्य पर अधिकार कर लिया और भारत पर स्वा भारत पर जो है स्वाभाविक अपना राज्य मानता था। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को पराजित किया। मेगस्थनीज सेल्यूकस निकेटर द्वारा चंद्रगुप्त मौर्य के राज दरबार में भेजा गया यूनान राजदूत था। सेंड्रोकोट्स के नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान विलियम जोन्स ने किया। कपास की खेती से संबंधित कौन सा विकल्प सत्य नहीं है? तो यहाँ पर गलत कथन को चुनना है। तो ऑप्शन ए देखिए, इसकी खेती के लिए वर्षा 80 सेंटीमीटर आवश्यक है, तो ये सही है। तापमान 40 से 55 डिग्री आवश्यक है, तो ये जो है गलत है और आपको गलत को ही चुनना है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कपास की खेती के लिए आवश्यक तापमान 21 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए। कपास के लिए काली मिट्टी अधिक उपयोगी है। काली मिट्टी में जलधारा की क्षमता अधिक होती है। काली मिट्टी को कपासी मिट्टी भी कहते हैं। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। भारत के महाराष्ट्र, गुजरात में काली मिट्टी अधिक है। नागोजी ओकोंजो इवेला किस वैश्विक संस्था की पहली महिला महानिदेशक बनी है? विश्व व्यापार संगठन की।
अमोघ वर्ष प्रथम किस वंश का शासक था? राष्ट्रकूट वंश का। अमोघ वर्ष राष्ट्रकूट वंश के शांति काल के महानतम शासक था। अमोघ वर्ष जैन धर्म के मानने वाले थे। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना सात सौ तिरपन सात सौ तिरपन ईस्वी में दंती दुर्ग ने किया। मुहम्मद गोरी ने किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया? तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन के द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ था। अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में कालिंजर पर विजय प्राप्त की थी। उस समय वहां का शासक था रामचंद्र। कालिंजर के शासक रामचंद्र थे जब अकबर ने विजय प्राप्त किया। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रशासनिक शक्तियों में शामिल नहीं है? लोकसभा का विघटन, ऑप्शन बी हो जाएगा। राष्ट्रपति के प्रशासनिक शक्तियों में लोकसभा का विघटन नहीं आता है। लोकसभा का विघटन राष्ट्रपति का विधायी अधिकार है। राष्ट्रपति भारत के संवैधानिक प्रधान हैं। राष्ट्रपति पद की चर्चा अनुच्छेद बावन में है। निम्नलिखित में से कौन ऐसे उपराष्ट्रपति है जो निर्विरोध नहीं चुने गए हैं? आर वेंकटरमन। आर वेंकटरमन निर्विरोध उपराष्ट्रपति नहीं चुने गए थे। आर वेंकटरमन भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे। किस संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा की सदस्य संख्या को 2026 ईस्वी तक अपरिवर्तनीय कर दिया गया है? चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा की सदस्य संख्या को 2026 ईस्वी तक अपरिवर्तनीय कर दिया गया है। कांग्रेस धाराशाही होने के लिए लड़खड़ा रही है। भारत में जब तक हूँ तब तक मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा यह है कि मैं उसके शांतिपूर्ण निधन में सहायता दूँ। यह कथन किसका है? लॉर्ड कर्जन का। लॉर्ड डफरिन के काल में राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में ई ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। ए प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? Barack Obama. बांग्लादेश की सीमा को कौन सा भारतीय राज्य छूता नहीं है? नागालैंड, ऑप्शन सी होगा। भारतीय राज्य नागालैंड का बांग्लादेश के साथ सीमा नहीं बनता है। बांग्लादेश का निर्माण 16 दिसंबर 1971 को हुआ। बांग्लादेश की सीमा से भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा तथा मिजोरम की सीमाएं लगती है। किस वास्तुकला का पालन अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण में किया जाएगा? नागर शैली का। राज तरंगिणी नामक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किसने किया था? मौलाना सौरी। राज तरंगिणी नामक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद मौलाना सौरी ने किया। राज तरंगिणी कलहन कृत है। राज तरंगिणी भारत का प्रथम ऐतिहासिक पुस्तक मानी जाती है। उनासीवें गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2022 में निम्नलिखित में से किस फिल्म ने सर्वोत्तम मोशन पिक्चर ड्रामा पुरस्कार जीता?
The power of the dog. क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक थे सचिंद्रनाथ सन्याल। क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन से सचिंद्रनाथ सन्याल जुड़े थे। भगत सिंह ने 1928 ईस्वी में दिल्ली के फिरोजशाह कोटला में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन में सोशलिस्ट शब्द जोड़े जोड़ दिए। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के द्वारा 9 अगस्त 1925 को काकोरी कांड किया गया। देश की प्रथम सवाक बोलती फिल्म आलम आरा के निर्देशक निम्नलिखित में से कौन थे? आर्देशियर ईरानी। आर्देशीर ईरानी। कालाहारी मरुस्थल क्षेत्र में पाई जाने वाली जनजाति है बुशमैन। बुशमैन कालाहारी मरुस्थल में पाई जाने वाली जनजाति है। कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना देश में अवस्थित है। निग्रो जनजाति मध्य अफ्रीका में निवास करती है। सेमांग जनजाति मलेशिया में निवास करती है। माओरी जनजाति न्यूजीलैंड में निवास करती है। बिहार में किस वर्ष पहली बार दूरदर्शन का केंद्र स्थापित किया गया था? 1978 ईस्वी में। बिहार में दूरदर्शन का केंद्र 1978 ईस्वी में स्थापित हुआ। मुजफ्फरपुर में 1978 ईस्वी में रेडियो स्टेशन बनाया गया। मार्कोनी ने रेडियो की आविष्कार किया। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना 1936 ईस्वी में किया गया। बिहार के किस नेता ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया? राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया। महात्मा गांधी का प्रथम आंदोलन भारत में चंपारण सत्याग्रह है। महात्मा गांधी ने 9 जनवरी 1915 को भारत अंतिम रूप से रहने के लिए दक्षिण अफ्रीका से आए थे। नालंदा बौद्ध विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया था? बख्तियार खिलजी। नालंदा बौद्ध विश्वविद्यालय को ध्वस्त बख्तियार खिलजी ने किया। बिहार बंगाल में मुस्लिम राज के संस्थापक बख्तियार खिलजी है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा बनाया गया। कौन सा देश 2022 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 27 की मेजबानी करेगा? मिस्र। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में पाकिस्तान के किस खिलाड़ी ने विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़कर सबसे कम पारियों में 2500 रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है? बाबर आजम। जब हम जल के नीचे सुराही भरने के लिए रखते हैं तो जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे हमें विशेष प्रकार की ध्वनि सुनाई देती है। इसका कारण है अनुनाद। इसका कारण जो है अनुनाद। मनुष्य को सबसे अधिक ज़रूरत होती है प्रो, प्रोटीन की। मनुष्य को सबसे अधिक जरूरत प्रोटीन की होती है। अमीनो अम्ल सबसे महत्वपूर्ण प्रोटीन है। मानव शरीर का लगभग 15% भाग प्रोटीन से ही निर्मित है। सभी प्रोटीन में नाइट्रोजन पाया जाता है। ऊर्जा उत्पादन और शरीर के मरम्मत दोनों प्रोटीन करते हैं। प्रोटीन में 20 प्रकार के अमीनो अम्ल पाया जाता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन है। विटामिन बी टू का रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन है। जस्तीकरण में किस धातु का प्रयोग होता है? जिंक का। जस्तीकरण में जिंक धातु का प्रयोग होता है। जस्तीकरण द्वारा धातु को संरक्षित किया जाता है। जस्तीकरण द्वारा लोहे में जंग लगने से बचाया जाता है। मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन कहाँ पचता है? छोटी छोटी आंत में। मानव शरीर में अधिकांश भोजन का पाचन छोटी आंत में होता है। बड़ी आंत भी भोजन पचाने में सहयोग करता है। छोटी आंत में भोजन का अवशोषण होता है। आंतरिक रस क्षारीय होता है। निम्नलिखित में से किसमें विटामिन ए बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है? गा, गाजर में। ऑप्शन ए हो जाएगा गाजर। सबसे अधिक विटामिन ए गाजर में पाया जाता है। गाजर में कैरोटीन पाया जाता है। चावल में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। दाल में सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है। सोयाबीन में अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। गेहूं में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। रेडियो सक्रियता के वर्ग विस्थापन का नियम का प्रतिपादन किया फजन तथा सोडी ने। ऑप्शन ए हो जाएगा फजन तथा सोडी। ऊर्जा का मात्रक क्या है? जूल ऊर्जा का मात्रक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा जूल। रक्त संचरण संबंधी खोज की विलियम हार्वे ने। रक्त संचरण संबंधी खोज विलियम हार्वे ने किया। रक्त समूह की खोज लैंडस्टीनर ने किया। स्टीम इंजन के आविष्कारक थे जेम्स वाट। जेम्स वाट ने 1825 ईस्वी में स्टीम इंजन की आविष्कार किया। कार्बोहाइड्रेट का कौन सा प्रकार हमारे भोजन का मुख्य घटक है? स्टार्च। किस रक्त समूह के व्यक्तियों को सार्वभौमिक दाता यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? A blood group. A group रक्त समूह को सार्वभौमिक दाता यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ए बी रक्त समूह को सर्वग्राही यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहते हैं। अवशोषित भोज्य पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म में बदलने की प्रक्रिया कहलाती है एसिमिलेशन कहलाती है। ऑप्शन ए हो जाएगा एसिमिलेशन। अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? भूतल से ऊंचाई। अल्टीमीटर से भूतल से ऊंचाई मापा जाता है। पोडोलॉजी में मिट्टी का अध्ययन किया जाता है। निम्नलिखित में कौन सा आयन कार्बन परमाणु के सम इलेक्ट्रॉनिक है? N plus, sodium positive. किसी वस्तु की सभी स्थितियों के लिए कौन आभासी व सीधा प्रतिबिंब बनाता है? अवतल लेंस और उत्तल लेंस। तो ऑप्शन डी हो जाएगा बी एवं बी एवं सी दोनों। किसी वस्तु की सभी स्थितियों के लिए अवतल लेंस और उत्तल दर्पण आभासी व सीधा प्रतिबिंब बनाता है। अवतल लेंस समांतर आने वाली प्रकाश किरणों को फैला देता है, इस कारण इसे अपसारी लेंस कहते हैं। अमोनियम क्लोराइड तथा शुष्क बुझे हुए चूने के मिश्रण को गर्म करने पर प्राप्त होता है अमोनिया प्राप्त होता है। ऊष्मीय विकिरण तथा प्रकाश में अंतर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन में कुछ कथन दिया गया है और आपको इसमें से कौन सा कथन सही है वो चुनना है। तो पहला देखिए, प्रकाश की अपेक्षा ऊष्मीय विकिरण की तरंगदैर्ध्य बहुत कम होती है, तो ये जो है गलत है। ऊष्मीय विकिरण कम ताप पर जबकि प्रकाश अधिक ताप पर निकलता है, तो ये सही है। ऊष्मीय विकिरण तथा प्रकाश दोनों अदृश्य होते हैं, तो ये भी सही है। ऊष्मीय विकिरण तथा प्रकाश दोनों की तरंगदैर्ध्य एक समान या बहुत कम होती है, तो ये गलत है। तो दो और तीन सही है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा दो तथा तीन। सेल्सियस, फ़ारेनहाइट तथा रोमर पैमाने पर ताप में निम्नलिखित संबंध है। सी बाई एक सौ इक्वल टू एफ माइनस बत्तीस बाई एक सौ अस्सी इक्वल टू आर बाई अस्सी। निम्नलिखित में से किस हार्मोन की रासायनिक प्रकृति स्टेरॉयड होती है? कॉर्टिसोल की। ऑप्शन डी हो जाएगा कॉर्टिसोल। दाब तथा आवेग की विमाएँ हैं क्रमशः M L inverse T to the power minus two तथा एम एल टी इनवर्स। निम्नलिखित में से कौन सिलेंट्रेटा समुदाय के अंतर्गत आता है? जेलीफिश। ऑप्शन ए हो जाएगा जेलीफिश। सार्कोप्लाज्म क्या है? रेखित मांसपेशी की अर्धतरल इंटरफाइब्रिलर पदार्थ। उपास्थि होती है सघन तरल ऊतक। रासायनिक तुल्यांक डब्ल्यू तथा विद्युत रासायनिक तुल्यांक जेड के पदों में फैराडे नियतांक एफ है।
F equal to W by Z. इसके बाद देखिए मैथमेटिक्स और रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस वीडियो को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप आराम से सॉल्व कीजिए या वीडियो को रोक करके, वीडियो को पॉज करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। सॉल्व करने के बाद राइट आंसर मैं आपको यहाँ पे टिक कर देता हूँ, तो राइट आंसर अपना जो है मिला लीजिएगा। किसी वस्तु को छः सौ रुपया में खरीदा गया था खरीदा गया था वह उसी दिन छः सौ पचास पॉइंट दो पाँच रुपये में नौ महीनों के उधार पर बेचा गया, फिर भी उस पर दो प्रतिशत लाभ हुआ। जो लाभ प्रतिशत मिला वह क्या है? आठ पूर्णांक एक बाई तीन प्रतिशत। अगर किसी बिल पर दस महीने बाद छः प्रतिशत वार्षिक छूट के हिसाब से मिति काटा छब्बीस पॉइंट दो पाँच रुपये बनते हैं तो वह बिल कितने का हुआ? तो वह बिल जो है पाँच सौ इक्यावन पॉइंट दो पाँच रुपये का। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा एक सौ अस्सी रुपया। क्वेश्चन नंबर उनासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बारह पॉइंट आठ मीटर। एक हज़ार से छोटी कितनी संख्या ऐसी है जो दस और तेरह दोनों की गुणज है? सात, ऑप्शन सी हो जाएगा सात। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चार। एक सौ और दो सौ संख्याओं के मध्य के सभी विषम संख्याओं का जोड़ है सात हज़ार पाँच सौ। एक लॉटरी जिसमें दस पुरस्कार है तथा पंद्रह खाली है, इसमें इनाम प्राप्त करने की संभाव्यता कितनी है? दो बाई पाँच। सर्वाधिक छोटी संख्या जिसमें जब पाँच बढ़ा दिया जाए तो वह चौबीस, बत्तीस, छत्तीस, चौवन में प्रत्येक से पूर्णतः विभाजित हो जाए आठ सौ उनसठ। क्वेश्चन नंबर पचासी, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा एक सौ छियासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बीस। क्वेश्चन नंबर सतासी, ऑप्शन डी होगा चार सौ पचास। अठासी का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा चौरासी। नवासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आठ वर्ष। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखिए, नब्बे का जो है सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा दो सौ इक्यानवे का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर बिरानवे, ऑप्शन सी होगा सत्तर रुपया। तिरानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चार हजार रुपया। क्वेश्चन नंबर चौरानवे, ऑप्शन ए होगा बाईस पॉइंट आठ किलोग्राम। पंचानवे का ऑप्शन सी हो जाएगा बत्तीस। क्वेश्चन नंबर छियानवे, ऑप्शन डी हो जाएगा y cube by x square. संतानवे का ऑप्शन सी होगा पैंतालीस। अंठानवे का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा नौ सौ नब्बे किलोमीटर। निन्यानवे का ऑप्शन बी बावन second. Next question right answer option C हो जाएगा सात वर्ष नौ माह। एक सौ एक का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा।
102 सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। Question number 103 right answer option B हो जाएगा एक तिहाई का एक तिहाई। 104 सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। 105 देखिए राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा संतावन। 106 देखिए 106 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 20 फीट। 107 का ऑप्शन डी होगा। 108 और 109 को यहाँ पर निर्देश दिया गया है तो वो निर्देश पढ़ के आपको बनाना है। तो 108 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सिर्फ तीन। क्वेश्चन नंबर 109 देखिए राइट आंसर जो है 109 का ऑप्शन बी हो जाएगा एक सत्य है। यहाँ पर भी देखिए क्वेश्चन नंबर 110 से 112 प्रत्येक प्रश्न में से एक संख्या लुप्त है, इस लुप्त संख्या को ज्ञात करें। तो 110 का ऑप्शन डी होगा 55। 111 देखिए 111 का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जीरो। 112 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 136। क्वेश्चन नंबर 113 ऑप्शन बी हो जाएगा गिरोह। क्वेश्चन नंबर 114 देखिए राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। 115 का सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। Question number 116 right answer option D होगा। 117 देखिए 117 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दो घंटा पंद्रह मिनट। 118 का ऑप्शन ए हो जाएगा बारह। क्वेश्चन नंबर 119 ऑप्शन डी होगा उपवास भूख। 120 से 22 तक आपको बनाना है निर्देश पढ़ करके। तो 120 का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। 121 का ऑप्शन डी, 122 का ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 123 ऑप्शन डी होगा एक। क्वेश्चन नंबर देखिए 124 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा एन से। Question number 125 right answer option C होगा भतीजा। 126 का ऑप्शन डी पौत्र। 127 का ऑप्शन डी हो जाएगा भोजन भूख। 128 का ऑप्शन सी हो जाएगा शरीर सिर। 129 का ऑप्शन ए होगा सोमवार। निर्देश को यहाँ पर पढ़िए, पढ़ने के बाद 130 और 131 को सॉल्व करना है। तो 130 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा मुवक्किल, मुवक्किल हो जाएगा ऑप्शन सी। 131 ऑप्शन ए हो जाएगा बिल। 132 ऑप्शन ए तारा। 133 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आठ। 134 ऑप्शन ए पाँच हज़ार अड़तीस। 135 का जो है ऑप्शन ए हो जाएगा पिता। 136 ऑप्शन डी होगा दो।
एक सौ सैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उत्तर। एक सौ अड़तीस का ऑप्शन सी हो जाएगा सोलहवीं। एक सौ उनचालीस ऑप्शन डी हो जाएगा पाँच किलोमीटर। एक सौ चालीस का ऑप्शन सी होगा उत्तर पश्चिम। यहाँ पर भी निर्देश पढ़िए। एक सौ इकतालीस का ऑप्शन बी होगा इक्यासी। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस ऑप्शन ए चार। एक सौ तैंतालीस का ऑप्शन ए चार हो जाएगा। एक सौ बयालीस का भी ऑप्शन ए और एक सौ तैंतालीस का भी ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस देखिए, एक सौ चौवालीस का जो हो जाएगा ऑप्शन बी ससुर का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस ऑप्शन सी होगा चौरासी। एक सौ सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा चार सत्य है। इसके बाद एक सौ सैंतालीस निर्देश है, एक सौ अड़तालीस से पचास ये निर्देश पढ़िए। उसके बाद एक सौ अड़तालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। एक सौ उनचास ऑप्शन ए होगा। एक सौ उनचास के बाद एक सौ पचास देखिए तो एक सौ पचास का राइट आंसर भी ऑप्शन ए हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में रुक्मिणी प्रकाशन का तीसरा सेट कंप्लीट हो गया। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर कोई डाउट है या कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। पिछले वाले वीडियो में Spark publication Bihar SSC CGL का प्रैक्टिस सेट हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसमें टोटल बीस प्रैक्टिस सेट आपको मिल जाएगा। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।